आई चाहा बाबा चाहा अरजना देटा तु यह सही नहीं कर देखे अपनी सग्य बहिन की शाली में जाने से इंकार कर लिए तू असना सही कर लिया था मैंसके साथ हो गया तू फिर से उसके पलू के नीचे अरे तू मेरे फैसले से सहमत क्यो नहीं है कड़र किया पंधने माय के तू जाने बोल हो ना मैं अलग माय के नहीं भी थी तब नवीकित आज माय के भी तुजे कोई बóने का ready अरे तू नहीं कहता beleza लेकिन इसके गरओले तो है न बोलने वाले कि बोलेंगे इसने ही कुछ कर दिया और नहीं है ऐसा तो क्यों बीच में बोली एक ऐसे कांगे नीचे लगा दूँगी ना जिन्दा की वर याद लखेंगी कितनी बार बोला है तेरा भोज नहीं रखना मेरे सर पर मुझे यह रहेगा है अधियख नार्शना का कोई भुछ तेरे सर्पनेर है अधिया अब करे सम ठाफने अविट तो थे घर पर नहीं जाने का वर स्टैकिया लगा है अइस घर परिआ सेसी करनावा है लेकि Nordmai नहीं कुछ कुछ को द ngay नहीं सोच के फैसला के एक नहीं समय के वी कुछ पर ञेंगे मैं अच्छना के गर पे रहूँगा पर हर वो जिम्मेदारी उठाओगा जो घर का एक बड़ा दामाद उठाता है कि यह कलर अच्छा है मुझे पता है वर्षा तुम्हारी और मेरी पसंद बिल्कुल अलग अलग है इसलिए तुम्हें तुझे लेके आई हूं ताकि तु अपनी शादी की शॉपिंग ना अपनी पसंद से कर सके आई तैंक्यू सो माच आपने मुझे यहां बुलाया मुझे बहुत अच्छा लगता है सच अज जसकर में मेरी पसंद का इतना खयाल रखा जाता हो उसकर की हर छोटी-छोटी पसंद का मैं जरूर खयाल रखतूंगा हां आई यह दोनों और यह वाली यह तीन साडिया मुझे अच्छे लेगी ठीक है ना दादा इसे पार्सर करवा दीजिए और दादा उसमें से दिखाना न वह वाली अरे यह को लिए नहीं हो वशर तो एक काम कर कुछ नहीं ले कांजी वरं बनार्सी या फिर पैठ में जो तुझे पसंद हो आई वो अच्छली इतना बजेट नहीं है वो क्या है ना मुझे आई ने कहा था यह साडिया खरीदने के लिए जितना आई का बजेट होगा उसी में लेनी पड़ेगी ना ठीक है तुसे लेक कर लिए ने अधर कांटर पे कि अधर वो बला दिखाना ना यह नीचे अहां यह लीचे इन्हें पाक कर दीजिए और इसका बिल सेपरेट बनाना वो कितना होगा तुम पेमेंट की चिंता मत कर पैसे मैंने दे दिये लेकिन आई आपने क्यों क्या फरक पड़ता है वर्षा मैंने दिया तुमने दिये एक ही बात है इन पैसों से तुम अपने लिए कुछ खरीद लेना आई प्लीज ऐसा मत कीजे मुझे अच्छा नहीं लगेगा आई ये सारी साड़िया मेरी आई ने हमारे रिष्टेदारों को शादी में बेट देने के लिए खरीदी और अगर आप इसका पेमेंट करेंगी तो वो सही नहीं होगा आई प्लीज आप ये पैसे रख लीजे मेरे लिए आपको पूरा तो नहीं लगा ना चूट नहीं बोडूंगो तुमसे जब तुमने मना किया तो मुझे बुरा लगा लेकिन फिर अच्छा भी लगा तुम्हारी इसी खुद्दारी की वज़स से मेरे बेटे को तुमसे प्यार हो गया है कल से पांच दिन थक मैं अच्छा के गर पे रहूंगा और हर वो जिम्बधारी उठाए जो खर का एक बड़ा दामाद उठाता है अरचना मैं चलो आप आप यहां के चिंता बिल्कुल मत कीजगा मानब चिंता करने की कोई वज़ाई नहीं है तुम यहां हो तो तुम सब समालो कि मुझे बता है मानब आए आपको देखकर बहुत खुश होगी ऐसा भी हो सकता है कि मुझे वहां आ देखकर वो थोड़ी सी उदास भी होगा आप उसे समझाएंगे न मानब उसे सिर्फ इतना खएगा कि उसकी बेटी उसके सिखाए हुए संसकारों पर चल रही है आज उसकी ससुराल में उसकी ज्यादा जरूरत है इसलिए वो माई के नहीं आ सकती तुम्हारी आई तो मैं अच्छी तरह जानती है अगर फिर भी समझाने की जरूरत पड़े तो मैं जरूर समझाओंगा और अगर यहां कोई प्रब्लम होना तो तुम मुझे फोन जरूर करना मानब अगर आप खोसकर में कोई तकलिफ होई तो क्या आप मुझे फोन करेंगे नहीं न मानब आप अच्छी तरह जानते हैं मुसीवतों का हल निकालना और यह सारी बाते जाने अंचाने मैं आपसे सीखिया हूँ इसलिए बिल्कुल चंता मत कीजे अगर अगर मुझे किसी भी चीज के जरूरत पड़ी न तो यह बाबा है काका है मैं उनसे मदद मांग लोगी रही बात आई कि हाई से मुझे नाही कभी तकलिफ थी और नाही कभी होगी यह कुछ पैसे हैं वर्षा की शादी में उसके लिए अच्छा सा गिफ्ट खरीद लेना मानग पहले ही गर में इतनी स्तारी मुसिबत्ते हैं और उपर सी नहीं अरजना यह तुम्हें याद है एक बार मैंने तुमसे कहा था कि मैंने वर्षा और वैशाली की शादी के लिए पैसे जमा किया है बीच में थोड़ी तंगी हो गई उसमें से पैसे निकालने पड़े लेकिन अभी भी बचे हैं कुछ तुमसे रख लो कोई अच्छा सा गिफ्ट खरीद के लिए आना शादी के दिन सब को ले के आना मैं तुम्हारा इंतिसार करूँगा अपना ख्याल रखना अब भी मना आए जीजु आप आई, जीजु आले खुश रहाँ अर्चु, अर्चु कहा है आई, अर्चु नहीं आपर नहीं आई, क्यों? मेरे मतलब है, उसकी तवियत वगरा तो ठीक है ना? नहीं बाबा, उसकी तवियत बिलकुल ठीक है वो घर पे वंदु को लेके आई बहुत परेशान रह रहे हैं और उनकी तवियत ठीक नहीं है इसलिए अर्चु ने खुझ से कहा कि वो रूखेगी और आई का ख्याल रखेगी लेकिन वो वो वरिशु की शादी के पहले आ जाएगी है कि मुझे मुझे पता है आप लोग को बहुत बुरा लग रहा होगा अर्चु की कभी जगह ले भी नहीं सकता लेकिन अरे नहीं नहीं माना ऐसे कोई बात नहीं बलकि तुम यहां आए यही हमारे लिए बहुत है और मैं अर्चु को जानती हूना उसने जो भी फैसला लिया होगा सही लिया होगा सच कहती हूं अर्चु की यहां ना आने का दूख जितता है ना उतनी खुशी तुम्हारे आने से भी हमें हुई है चलो अंदर चलो माना अच्छा होता ना अगर अर्चु भी आती है आई तू कशल अवड़ी दुख्य होती है तू देख नहीं रही है तुझे तो खुश होना चाहिए देखना कितना प्यार है तेरी बेटी और दामाद में तेरी बेटी उस घर की बहू होने का फर्स निभा रही है और उस घर का बेटा इस घर का दामाद होने का फर्स में भारा है। दोनों एक दुसरे के घर वालों के लिए जी रहे हैं। है ना? तो सच कह रहे हैं। लेकिन इसका क्या फाइदा? थोड़े दिनों में इनका तलाख होने जा रहा है। और ये सच बदल नहीं सकता। रिष्टे टूपने के मोड़ पर है। इस वक्ती उलजेंगे तो दर्द और बढ़ेगा। सुकुन बस इसी बात का है कि मानव के लिए हमें कुछ करने का मौका मिल रहा है। क्या हुआ जीजू? खाक हो गया आप। नहीं वहुझे लगा के मेरे सामने बंदू खड़िया। तो क्या हुआ जीजू? आपके लिए मैय और बंदिता एक जैसे ही है ना। चल्ड़। एक नंबर का नाटक बात ही याद दिया। अरे जब अर्ची नहीं आ रहे थी तो इसे आने की क्या जुरूत थी यहां पर। लेकिन नहीं आ गहे है महाशे मोर्था करता। वहां वो बंदिता मेर जाएसे सेवा करवा रही है और यहां यह महाशे आधम के मोठा कर मुझे सेवा करवाने करें। व्लिवे- दोट विछ अब कहिशक दकने लग कि शामे लोगह ब को पूसे लखने लोगहरी जामी हाँ वह, आँ अह, हाँ करकें हाँ मेले मुशस आमट को बताये की एंदेशन का एजन्दा तयार करके डखे एंदू झाल झाल तुम्हारी शाबिया थैंक यू अजीट वर्शा की शादी में अब सिर्फ चार दिन बचे हैं इरादा क्या है तुरह मला काई वट्ट में त्येका अपलेला आई चाहिए टाइम की बेटा तेरी और अजीट की शादी को पन्रह दिन होगे तु एक बर भी मैंके रहने को नही तुरह जीए नहीं करता वहां जाने का अपने आई बाबा से मिलने का और फिर हमारे यहां शादी के बाद दूसरे हफ्ते में मायके जाने का रिवाज है उसे भी तो निवाना पड़ेगा ना है यह काम करें बिटा फिर चार दिन मायके होंके आई पर अब बर्शा की शाद अई पर अई पर फिर चार दिन बचे है उन्हें बहुत रज़ी प्लांस बनाने है नैने मुष्क्या अधमाने है उसकी शादी तोडने के लिए अगर यह लड़की यहार रहे के तो वर्शा का काम तमाम होने सिख पहिले ही सारी पोल्स बुल जाएके ओ तो यह बात है कि इसी ने तुम्हें अपने बहु पर इतना प्यार आगा अपकी बार उसे बेजेंगे तो वापस नहीं लाएंगे वोगा वो भी जरूर होगा लेकिन अभी है सही समय नहीं है हम लोगों को थोड़े दिन के लिए उसे बर्गाश करना पड़े का है कि शावनी तेरी गोद भराई को थोड़े ही दिन बाकी बच्चे है तो तेरे पापा को फोन कर सकती है आई अभी पापा से हाली में बात हुई थी वो बहुत बेजी है नहीं आपाएंगे अरे लेकिन उदास के होती है विटा तो हम सारे तेरे साथ में हैं पापा भी आना चाहते होंगे लेकिन क्या कर सकते हैं काम है ना है अरे पाप इस अरदर किर से क्यों चालू हो गया दो बार बाम लगाया एक गोली ली क्या बाबा आज अगर मेरी वंदू यहां होती तो उसके हाथ की चाय पीती थी मैं आई यह चाय तुझे किस ने चाय लाने के लिए बोला था बिल्कुल वैसी बनाई जैसे वंदू बनाया करती थी अध्रक और मसादा डाल गे और इससे आपका सरदर भी ठीक हो जाएगा बंदू तुझें आपने मर्जी से ही बेचा है वह रसम होती है ना शादी के बाद माई के आने की, उसी के लिए ही. अजीद यहां पर मुझे खुद छोड़ने आये थे. अरे, पर वो कहा है? काका, वो मुझे छोड़कर वापस चले गए. बंदू, कुझे सच बता. लिए अजीतने में हुझे, बंदू, कुछा तो नहीं. मुझे सब दिए, मुझे सब देखर है, मुझे. मुझे तू क्या करें? मुझे तू करें? मुझे सब दो, मुझे जब दो. मुझे सब दो, बंदू? अजीटा, बॉलना रोतिंग और रिजी. तून नहीं दो नी उन्हों नहीं, बोल ना विट अपना था था जा जए, इस बात गिलेए, बपा भुझा मुझे गले वाप नहीं करें लो तुनि आचना पर हात लीगता है अब ओर देख, तू कुछ नहीं बता हैगी किसी को, तू चुत रहेगी हमनु तू टू किसी कुछ नहीं कोई घञीलिया, आज में पोल ले थो अजुपन ही नहीं सकते हैं पर अज़ाज को सबने सरफ को को कर देह सकते हैं अजय को घ्रसर का है नहीं को भी थो तो अकर कपड़ पाने में कामियाब होती है तो मैं तुझे यपी दिलाती हूँ तेरे परिवार के सब मुसिबते खतम हो जाएगी तो मैं तुझे अपने कासं दी दी इसलिए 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 सब कुछ किया बाबा महरे बास और कोई चारा नहीं था मैंने सोचा कि मैं कातापड खालूगी तो मेरे बंदो की जिंदगे में कुछी आजाएगी इसलिए मैंने इसलिए देख बंदो मैं सारी बाते बूल चुकियो और अब तो भी बूल जाएगी चलंदर चारा चलंदर चलंदर चहे अब रोना बन गए